Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 10.2 का Introduction Part 2 हम देखने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर। ठीक है, बाकी जो पिछली क्लास है इसको ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि इसमें हमने इसी से रिलेटेड कई सारी बेसिक चीज़ें समझ चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर वो सारे कॉन्सेप्ट काम में आने वाले हैं। तो जैसा कि मैं आपको कहती हूँ कि अगर कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हैं तो सीधी सी बात है बेसिक से पढ़िए, तभी जाके आगे की चीज़ें समझ में आएंगी, अदरवाइज सब साफ हो जाएगा। ठीक है, तो पिछली क्लास में हमने क्या देखा था, एडिशन ऑफ वेक्टर देखा था। किसी स्केलर से अगर हम वेक्टर में मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका उसकी कंडीशन क्या रहती है, किस तरीके से करते हैं। एडिशन वेक्टर में भी हमने देखा था दो रूल, एक ट्राइंगल लॉ देखा था, एक पैरेललोग्राम लॉ देखा था। ठीक है, तो इसी तरीके से कई सारी चीज़ें हमने देखी थी। ठीक है, तो पिछले वीडियो की लिंक जो है वो आपको ऊपर मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो लिंक मेंशन है ही, तो वहाँ से आप आसानी के साथ कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। तो आज की क्लास स्टार्ट करेंगे और देखते हैं कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर। तो कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर, तो कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर यानी कि यहाँ पर वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म हम देखेंगे। तो सबसे पहली चीज़ तो एक दो छोटी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें उनको समझ लेते हैं। तो जैसे ये लेट सपोज ये हमारा हो गया वाई एक्सिस, ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये हो गया अपना जेड एक्सिस। ठीक है, अगर हम एक्स एक्सिस पर लेट सपोज कि यहाँ पर कोई हमने एक पॉइंट लिया, ठीक है, तो सीधी सी बात इसका एक्स कोऑर्डिनेट कुछ ना कुछ होगा। तो हमने सपोज कर लिया यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये हो गई वन, और यहाँ पर वाई भी जीरो रहेगा, जेड भी जीरो रहेगा। तो ये पॉइंट हमने ले लिया ए। ठीक है, ये तो अपना ओरिजिन है ही। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने एक पॉइंट लिया बी, जिसके कोऑर्डिनेट सीधी सी बात है एक्स जीरो रहेगा, वाई पर वाई वन ले लिया और जेड रहेगा जीरो। इस तरीके से जेड एक्सिस पर हमने एक पॉइंट लिया सी, जिसके कोऑर्डिनेट होगा x zero y zero but z रहेगा वन। ठीक, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पर अगर हम इस ओ ए का मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं, ठीक है, देखिए मैं आपको वर्बली सारी चीजें बता रही हूँ कि एक्स वाई जेड एक्सिस पर, एक्स एक्सिस पर हमने ए पॉइंट लिया, वाई पर हमने बी लिया, जेड पर सी लिया। ए के कोऑर्डिनेट वन जीरो जीरो, बी के जीरो वन जीरो और सी के जीरो जीरो वन। अब ये कैसे आप खुद देख रहे हैं कि भाई एक्स एक्सिस पर एक्स तो कुछ ना कुछ रहेगा, वाई और जेड जीरो, वाई एक्सिस पर वाई रहेगा, बाकी दोनों जीरो, जेड एक्सिस पर जेड रहेगा, एक्स और वाई जीरो। ठीक है, तो यहां से आप देख रहे हैं ओरिजिन से यहां तक ओ ए जो डिस्टेंस है, ओ से लेके ए के बीच की डिस्टेंस, इसी को हम कहते हैं मैग्नीट्यूड। तो ओ से लेके ए तक का जो मैग्नीट्यूड रहेगा अगर वो हम फाइंड करेंगे, और मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करते हैं ये हम ऑलरेडी 10.1 के इंट्रोडक्शन में सीख चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ऑफ ओ ए अगर हम फाइंड करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, one square plus zero square plus zero square, यानी वन ही आ जाएगा। ठीक है, फिर मैग्नीट्यूड ऑफ ओ बी अगर हम फाइंड करते हैं, ओ बी मैग्नीट्यूड, तो zero square plus one square plus zero square, तो ये भी आ, आपका आ गया वन। इसके बाद मैग्नीट्यूड ऑफ ओ सी हम फाइंड करते हैं तो ये भी आ जाएगा वन। तो ऑलरेडी हम ये चीज़ पढ़ चुके हैं टाइप्स ऑफ वेक्टर में कि अगर किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है, ठीक है, अगर किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है तो उस वेक्टर को हम कहते हैं यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर हमने पढ़ी थी और यूनिट वेक्टर में हमने ये पढ़ा था कि अगर किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन रहेगा तो उस वेक्टर को हम कहेंगे यूनिट वेक्टर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं O A, O B, O C, ये तीनों के तीनों वेक्टर जो हैं ये यूनिट वेक्टर हैं। तो इनमें हम अंतर कैसे शो करेंगे कि एक्स एक्सिस के अलोंग ओ ए वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड वन है, वाई एक्सिस के अलोंग ओ बी वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड वन है, जेड एक्सिस के अलोंग ओ सी वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड वन है। तो ये शो कर, इसको हम शो कैसे करते हैं, तो जो एक्स एक्सिस के अलोंग रहेगा, देखो ओ ए किसके अलोंग है, एक्स एक्सिस के, ठीक है, तो इसको हम शो करेंगे आई कैप से, ठीक है, ये वाई एक्सिस के अलोंग है तो इसको हम शो करेंगे जे कैप से। तो ये चीज़ अपने दिमाग में फिक्स कर लेनी है कि एक्स एक्सिस के along unit vector I cap, Y axis के along unit vector J cap, Z axis के अलोंग जो यूनिट वेक्टर रहेगा वो रहेगा के कैप। समझ में आ गई बात, क्लियर? ठीक है, तो ये क्या रहेंगे हमारे यूनिट वेक्टर। तो चाहे तो एक लाइन में अपन यहाँ लिख देते हैं, समझ में आ गई बात। तो I cap, J cap, K cap को हमने इसलिए पहले समझ लिया क्योंकि अभी जब हम कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर यानी किसी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म फाइंड करेंगे तो वहां पर इन यूनिट वेक्टर की हमको जरूरत लगेगी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो ओ एक्स एक्सिस है यानी ये, इसका unit vector I cap, O Y J cap, O Z K cap. Clear, समझ में आ गई बात। तो इसको मैं हटा रही हूँ, अगर आपको लग रहा है नोट करना है तो कर सकते हैं, बाकी थ्योरी तो आपको बुक में भी मिल जाएगी, राइट। ठीक है, चलिए इसको मैं हटाती हूँ, अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अब जो Exercise 10.1 में हमने समझा था पोजीशन वेक्टर, उसी से हम इसको समझेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट P लिया और इस P का जो पोजीशन वेक्टर है ये आपका ओपी से शो करेंगे हम। समझ में आ रही बात? ये ओरिजिन आपका ओ है, यहाँ पर एक पॉइंट हमने लिया हुआ है ए, तो ये अपना वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस पर अपन ने ए पॉइंट लिया, वाई एक्सिस पर अपन ने ये बी पॉइंट लिया और जेड एक्सिस पर यहाँ पर अपन ने लिया सी पॉइंट। ठीक है, क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई। तो देखिए मैं थोड़ा सा शॉर्टकट में लिखूंगी, अपन ने यहाँ पर क्या लिया है, पी एक पॉइंट लिया है जिसके कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड। इससे आप फेमिलियर हैं जब हमने पोजीशन वेक्टर पढ़ा था। तो यहाँ पर हमने ओपी वेक्टर is, इतनी चीज तो आपको पता है कि P point का पोजीशन वेक्टर यहाँ पर हमारा OP vector है with respect to origin. Clear, ये तो पहले से आपको पता है। और इसका मैग्नीट्यूड भी आपको पता है किस तरीके से फाइंड करेंगे। तो OP vector का अगर मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, X square plus Y square plus Z square. और अगर O से लेके P तक की जो लेंथ है अगर इसको R vector से शो कर रहे हैं तो ये इक्वल टू हो जाएगा ये। ठीक है, तो ये चीज़ अपन पहले ही पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पर लिख ली क्योंकि इसकी भी हमको जरूरत लग सकती है। अब आते हैं हम कि कंपोनेंट ऑफ अ वेक्टर, यानी इस ओपी का ये जो पोजीशन वेक्टर है, इस पोजीशन वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म हम कैसे फाइंड करेंगे। तो एक चीज का ध्यान दीजिए, यहां से लेके यहां तक ये जो एक्स एक्सिस है आपका, यहां पर ओ से लेके ए तक जो यहां पर हम ले रहे हैं आप स्केलर्स, तो ओ से लेके ए तक यहाँ पर क्योंकि एक्स एक्सिस है तो हमने ले लिया एक्स स्केलर, ठीक है। ओ से लेके बी तक ये वाई एक्सिस है तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक वाई, ये भी स्केलर है, और ओ से लेके सी तक ये हो जाएगा जेड, ये भी हमारा स्केलर है। तो यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखें आप, जो एक्स वाई और जेड हैं ये क्या है, स्केलर्स हैं। क्या है आपके, स्केलर्स हैं। और आई कैप, जे कैप और के कैप ये आपके यूनिट वेक्टर्स हैं। क्या है आपके, यूनिट वेक्टर्स हैं। ठीक है, क्लियर। यानी स्केलर्स यानी स्केलर कंपोनेंट लिख लीजिए आप, स्केलर कंपोनेंट। ठीक है, और यूनिट वेक्टर तो आपको पता ही है, लेकिन किसके अलोंग, ये एक्स एक्सिस के अलोंग, ये वाई एक्सिस के अलोंग, ये जेड एक्सिस के अलोंग। ठीक है, तो ये हटा दीजिए। ठीक है, चलिए ओ से लेके ए तक की जो डिस्टेंस है और ये डायरेक्शन इस डायरेक्शन में एक्स वाई और ये जेड, हमने सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के हिसाब से अपन ने डायरेक्शन बना दी। अब यहाँ पर हमने क्या किया कि ये जो पी है, पी पॉइंट है, यहाँ से परपेंडिकुलर यहाँ पर आया अपना, इसको ले लेते हैं अपन पी वन ले लेते हैं। ठीक है, समझ में आ रही बात। तो जो पी वन है ये क्या हो गया, इस पी का फुट हो गया। ठीक है, क्लियर। और कौन से प्लेन में है ये, इस चीज का ध्यान दें, कौन से प्लेन में है ये, ये वाला प्लेन है अपना एक्स वाई प्लेन। इसको रीड कैसे करेंगे, एक्स ओ वाई प्लेन में है ये पॉइंट पी वन। तो हमको चाहिए ओपी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म। ठीक, Component form of OP vector. तो ये कैसे फाइंड करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा एक चीज़ को, हम किस तरीके से जाएंगे। इस ओरिजिन से स्टार्ट कर रहे हैं हम, थोड़ा सा अलग फिगर यहाँ पर मैं बनाऊंगी, है ना, ताकि आपको क्लियरली समझ में आ सके। और ये चीज़ मैं हटा देती हूँ, आपको समझ में तो आ ही गया है कि ये एक्स, वाई और जेड क्या है, अपने स्केलर कंपोनेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अपना ओरिजिन है ओ, ठीक, यहाँ से अपन यहाँ आए, ये अपना क्या है, स्केलर है ना, तो ओ तक ये डायरेक्शन है, ध्यान दीजिएगा, ओ ए, ठीक। इसके बाद यहाँ से अपन गए इधर से इधर, क्योंकि ये इस डायरेक्शन, देखो वाई एक्सिस इस डायरेक्शन में है, देखो एक तरह से पैरेललोग्राम है ये, तो ये इस डायरेक्शन में, तो ये भी इस डायरेक्शन में है, तो ये अपन इस तरीके से ये थोड़ा सा और आगे ले लेते हैं भले से, ये पी वन दिख रहा है, ये और ये बनाया हमने अलग फिगर में। तो आप देख रहे हैं ये दो वेक्टर हैं, इस तरीके से ये कंटिन्यू अपनी डायरेक्शन देखें, यहाँ से यहाँ आए, और फिर ये ए पी वन की बात करें तो इसके लिए ये इनिशियल पॉइंट है और ओ ए के लिए ये टर्मिनल पॉइंट है। तो यहाँ पर अपना ट्राइंगल लॉ अपन लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, अगर अपने को पूरी डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं अपन, कि ओ से अपन ए आए, ओ से अपन ए आए और ए से अपन पी वन गए, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट आप ओ पी वन से शो करेंगे कि नहीं करेंगे। तो ये एक्स है और ये वाई है, समझ रहे हैं बात को, ये एक्स है ये वाई है। और यहाँ पर एक चीज का और ध्यान रखें, अभी अपन ने यूनिट वेक्टर पढ़ा था एक्स एक्सिस के अलोंग और वाई एक्सिस के अलोंग, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर मैं लिखती हूँ ओ पी वन वेक्टर को किससे शो करेंगे हम, X I cap plus Y J cap, ठीक, क्योंकि ये अकेला स्केलर है, ठीक है ना, ये अकेला स्केलर है, लेकिन डायरेक्शन हमको किससे मिलेगी, हमारे वेक्टर से। तो X I cap Y J cap, ये वाई कैसे आया, देखो ये अगर वाई है तो ये भी तो वाई होगा, पैरेलली तो है इसके, ठीक है, इसलिए ये वाई हो गया, ठीक है। इससे हमको मिल गया ओ पी वन। अब ध्यान दीजिएगा एक चीज, हमने क्या करा, सिर्फ इतना और इतना बनाया था, इसको हमने इस तरीके से बना के फाइंड कर लिया ओ पी वन। अब आप देखिए यहां से यहां गए, यहां से यहां गए, अब यहां से हम सीधे पी वन पे जा रहे हैं, पी वन पी, ठीक है। तो पी वन, ये पी है अपना इस डायरेक्शन में, और ये अपन फाइंड कर चुके हैं इस डायरेक्शन में, समझ रहे हैं बात को। ये ऐसे आए, ऐसे गए और ऐसे जाना है अपने को फाइंड करने के लिए। तो ये अपना एक्स हो गया, ये अपना वाई हो गया, और ये देखो अगर ये जेड है तो ये भी तो जेड होगा, ठीक, तो ये जेड, समझ में आ रही है बात, ठीक। तो अब देखिए, अब अगर अब इतने को मैं अलग से बना रही हूँ तो ध्यान दें, अपन ओ से पी वन तक अपन ने तो फाइंड कर चुके हैं वैसे तो कि X I cap plus Y J cap, ठीक, ये क्या है अपना ओ पी वन फाइंड कर चुके हैं अपन। अब यहां से अपन कहाँ जा रहे हैं, पी पर, इस डायरेक्शन में, ठीक, पी वन पी। इसको कैसे फाइंड करेंगे आप, तो देखिए हम O से P1 पर गए और P1 से P पर गए, तो टोटल जो आपका डिस्प्लेसमेंट रहेगा वो रहेगा OP। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे OP vector equal to O P one vector plus P one P vector. समझ में आई बात? देखिए जिन लोगों को समझ में आ गई है अच्छी बात है, वो वीडियो को आगे बढ़ा के देख सकते हैं, बट जिन लोगों को नहीं आई है ये चीज़ समझ में वो देखें एक बार और। हमको जो हमारा कंपोनेंट फॉर्म है किसका, ओपी वेक्टर का, जो कि अपना है पोजीशन वेक्टर, तो पोजीशन वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म अपने को फाइंड करना है, जिसके लिए अपन क्या कर रहे हैं भाई, यहाँ से स्टार्ट करा अपन ने ओरिजिन से, इसको मैं दोबारा से बना रही हूँ यहाँ पे, तो ओरिजिन ओ से स्टार्ट किया और ये ए पॉइंट पर आए हम इस तरीके से, ये ए पॉइंट पर देखा जाए तो ये आपका है एक्स एक्सिस, ठीक है। तो ओ ए जो है ये लेंथ अपनी एक्स है, मतलब ये स्केलर है, ठीक है, और ये डायरेक्शन है, लेकिन किसकी डायरेक्शन, आ, किस डायरेक्शन में, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में, और एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में अपन ऑलरेडी यूनिट वेक्टर देख चुके हैं कि एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर होता है आई कैप, ठीक है, क्लियर। तो तभी तो ये वेक्टर होगा भाई, स्केलर में एक वेक्टर से मल्टीप्लाई होगा तभी तो वो वेक्टर कहलाएगा, ठीक है ना। तो हमको कंपोनेंट फॉर्म चाहिए इस वेक्टर ओपी का, ठीक। इसके बाद अपन इस तरीके से गए, ये ऐसे आए और फिर इस डायरेक्शन में P1 की डायरेक्शन में गए, ये P1, ये डायरेक्शन दिख रही है, और यहां से अपन इस तरीके से जा रहे हैं ये P पर। समझ में आ रही है बात? तो हमने अभी जब प्रॉपर्टीज पढ़ी थी तो प्रॉपर्टी में हमने तीन, सॉरी दो वेक्टर को ऐड किया था, ठीक है। तो यहाँ तीन ही वेक्टर को ऐड किया था, हाँ, तो तीन वेक्टर को ऐड किया था, तो बस वही चीज यहाँ पर होनी है कि पहले इन दोनों वेक्टर को ऐड कर लो और फिर दोनों को ऐड करने के बाद फिर एक और ट्रायंगल बना के और ऐड कर लो। मेन अपना इस तरीके से अपन जा रहे हैं। तो हमने क्या किया, देखो इसको और इसको पहले ऐड कर लिया, ये तो ये O है, ये A है और ये P1 है। तो हमने क्या किया, एक मिनट, इसको लिखने की बजाय अपन ऐसे लिख लेते हैं, देखो O A vector plus A P one vector, ठीक है। तो O A vector plus A P one vector, और ये टोटल क्या हो जाएगा अपना ओ पी वन, तो यही लिखा है, ठीक। फिर इसके बाद <clears throat> एक और वेक्टर को अपने को ये वाले को पी को करना है, तो अपन क्या करेंगे, O P one plus P one P, O P one plus P one P, लेकिन इन दोनों के टोटल को हम शो किससे करेंगे, इससे, ओ पी से। बस ये पूरी कहानी है और कुछ भी नहीं है।
तो चाहो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, लेकिन यहाँ पर हमने दो बार ट्राइंगल लॉ लगा के फाइंड किया है, ठीक, क्लियर। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ओ ए, ओ ए क्या है, स्केलर एक्स है और यूनिट वेक्टर है आई कैप, तो ये हो जाएगा X I cap plus A P one, A P one तो ये वाई है, तो यहाँ पर भी इसका स्केलर भी वाई हो जाएगा, लेकिन डायरेक्शन चाहिए तो यूनिट वेक्टर है वाई एक्सिस के डायरेक्शन में जे कैप, तो ये हो जाएगा वाई जे कैप, ठीक। अब यहाँ पर वैल्यू रखते हैं, तो ओ पी वन, तो ओ पी वन अपन ने अभी फाइंड किया है, तो यहाँ पर लिख लेंगे X I cap plus Y J cap, bracket लगा देंगे क्योंकि ओ पी वन की वैल्यू रखी है, प्लस पी वन पी, तो पी वन पी की बात करें तो इसके ही पैरेलल है ये, O C equal to P one P, O C equal to P one P, ठीक। तो ओ सी जेड है तो पी वन पी भी जेड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा जेड के कैप, तो इसको इस तरीके से लिख लेंगे X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ठीक है। ये हो जाएगा आपका ओ पी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म, ठीक, ठीक है। तो चाहे तो थोड़ा सा डार्क कर देते हैं अपन जहाँ जहाँ से अपन गए हैं, तो इन दोनों को अपन ने यहाँ पे इस तरह से ट्रायंगल बना के सॉल्व किया, ठीक। उसके बाद तो मेन अपन ने ये वेक्टर, ये वेक्टर और इस वेक्टर को अपन ने ऐड किया है ये, जिससे अपने को ओपी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म मिला, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं OP vector equal to X I cap plus Y J cap plus Z K cap. तो यहाँ पर मेन हम ओपी वेक्टर लेकर चले थे और उसी का कंपोनेंट फॉर्म हमने यहाँ पर फाइंड किया। क्लियर, समझ में आ गई बात। अब जैसा कि अभी हमने देखा कि यहाँ पर जो एक्स, वाई और जेड हैं, एक्स, वाई और जेड हैं, इनको क्या कहते हैं हम, स्केलर कंपोनेंट, ठीक है। तो फिगर I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मेन अपना ही है कंपोनेंट फॉर्म, बस यही सब चलना है आगे की एक्सरसाइज में अपनी, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए और यहाँ पर अपन लिख लेते हैं कि जो ए पी वन है वो किसके इक्वल था, ओ बी के इक्वल था, है ना। और यहाँ पर पी वन पी जो था वो ओ सी के इक्वल था। साइड में आप लिख लीजिए ताकि आपको ध्यान रहे कि कहाँ से अपन ने क्या लिया है।
ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हमने कंपोनेंट फॉर्म तो देख लिया। अब इसमें दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है आपको कि जो एक्स, वाई और जेड हैं ये क्या है अपने स्केलर कंपोनेंट, जो कि अपन स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं। ठीक है, अब हमने जो फाइंड किया x i cap, y j cap and z k cap, इनको हम कहेंगे वेक्टर कंपोनेंट्स, क्योंकि इनमें स्केलर के साथ डायरेक्शन भी है और ये किसको शो कर रहा है कि ये एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में, ठीक है। वाई जे कैप किसको शो कर रहा है कि ये यूनिट वेक्टर तो है लेकिन ये किसकी डायरेक्शन में है, वाई एक्सिस की डायरेक्शन में है। के कैप किसको शो करेगा, जेड एक्सिस की डायरेक्शन को। ठीक है, तो ये क्या है अपने वेक्टर कंपोनेंट्स। ठीक है, क्लियर, समझ में आ गई बात। चलिए तो अब इसी से रिलेटेड कुछ एक दो चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, और अगर दो वेक्टर इस तरीके से दी जाती हैं, कंपोनेंट वेक्टर दिए जाते हैं, तो दोनों को हम ऐड कैसे करेंगे, सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, अगर उनमें किसी स्केलर का मल्टीप्लाई करना है तो वो कैसे करेंगे, वो हम देखेंगे। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो अगर मान लीजिए हमारे पास ये दोनों वेक्टर हैं, वेक्टर ए और बी, ठीक है, ये कंपोनेंट फॉर्म में दी हुई हैं दोनों वेक्टर, तो दोनों को अगर ऐड करना है यानी दोनों का सम फाइंड करना है तो सम कैसे करेंगे, तो सम को हम शो करेंगे vector A plus vector B से, और कैसे करेंगे हम, तो ये हो जाएगा A one i cap plus A two j cap plus A three k cap plus B one i cap plus B two j cap plus B three k cap. तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमेशा आई कैप वाले में आई कैप वाला ही ऐड होगा, ठीक है, मतलब एक्स डायरेक्शन वाला एक्स डायरेक्शन में ही ऐड होगा, यानी कि A one I B one I में ही ऐड होगा। तो इन दोनों को अगर ऐड करें तो दोनों में से आई कैप कॉमन निकल जाएगा, तो ये हो जाएगा A one plus B one और ये आ जाएगा अपना आई कैप। क्लियर, समझ में आ गई बात। Plus A two B two यानी जे कैप वाले हैं दोनों, तो इन दोनों को अपन क्या करेंगे, जे कैप कॉमन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा A two plus B two j cap, ठीक। फिर A three k cap B three k cap, तो इन, इनको ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा A three plus B three k cap. बस इस तरीके से दो वेक्टर्स को हम ऐड कर सकते हैं अगर वो कंपोनेंट फॉर्म में दिए जाएं तो। क्लियर, ठीक। अब अगर सब्ट्रैक्ट करना है, ये हटा देते हैं, तो ये हो जाएगा vector A minus vector B. तो अब ये डिपेंड करता है कि ए में से बी को माइनस करना है कि बी में से ए को माइनस करना है, तो हम तो ए में से बी माइनस कर रहे हैं अभी फिलहाल के लिए। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले वेक्टर ए लिखा, ठीक, अब बीच में माइनस साइन लगेगा तो यहाँ लगेगा ब्रैकेट, ठीक, क्लियर। माइनस साइन अंदर जाएगा तो सभी के साइन चेंज करेगा, तो ये हो गया A one I cap plus A two J cap plus A three K cap minus B one I cap minus B two J cap minus B three K cap. तो सेम वही चीज़, A one I cap minus B one I cap, तो ये हो जाएगा A one minus B one I cap, ठीक है। फिर A two J cap minus B two J cap, तो बीच में लगेगा प्लस, यहाँ हो जाएगा A two minus B two J cap. फिर A three K cap minus B three K cap, तो plus A three minus B three K cap, that's it, खत्म। अब मान लीजिए कि किसी भी वेक्टर में हमको किसी स्केलर का मल्टीप्लाई करना होता है तो कैसे करेंगे? तो अगर मान लीजिए यहाँ पर कोई आ, ये लैम्डा अपना स्केलर है, इस में हम मतलब इससे हम वेक्टर में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो वेक्टर अपना कौन सा ए ही अपन ने लिया है, तो हर एक टर्म में मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ तो हमने सबसे पहले स्केलर लिखा, यहाँ पर हमने लिखा A one I cap plus A two J cap plus A three K cap. तो कैसे मल्टीप्लाई होगा, lambda A one I cap plus lambda A two J cap plus lambda A three K cap. लीजिए, और चाहे तो यहाँ ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक। अब दो वेक्टर इक्वल किस कंडीशन में होंगे, तो अपन इस चीज को कहाँ करें, यहाँ कर लेते हैं, ठीक है। दो वेक्टर इक्वल किस कंडीशन में होंगे, जैसे कि हमारे पास है एक vector A one, sorry A B, ठीक है, तो ये उसी कंडीशन में इक्वल होंगे जब ए वन बी वन के इक्वल होगा, ए टू बी टू के इक्वल होगा, ए थ्री बी थ्री के इक्वल होगा। तो vector A equal to vector B कब होगा, if and only if A one equal to B one, A two equal to B two, A three equal to B three. समझ में आ गई बात? दो वेक्टर उसी कंडीशन में इक्वल होंगे जब ए वन बी वन के इक्वल हो, ए टू बी टू के इक्वल हो और ए थ्री बी थ्री के इक्वल हो। तो ये पहली चीज हमने पढ़ी सम, ये दूसरी चीज डिफरेंस, ये तीसरी चीज किसी भी स्केलर से वेक्टर में मल्टीप्लाई लेकिन वेक्टर के कंपोनेंट फॉर्म में, और ये हमने फोर्थ चीज पढ़ी कि दो वेक्टर उसी कंडीशन में इक्वल होंगे जब ए वन बी वन के equal, A two B two के इक्वल और ए थ्री बी थ्री के इक्वल होगा। ठीक है, तो इसको नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं।
तो अभी हमने पढ़ा वेक्टर्स का एडिशन और वेक्टर्स में किसी भी स्केलर से मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है। अब इन्हीं से कुछ डिस्ट्रीब्यूशन लॉज निकले हुए हैं, तो उन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ को भी हम देख लेते हैं। हैं बहुत सिंपल, लेकिन देखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमारे पास अगर दो वेक्टर्स हैं, वेक्टर ए और वेक्टर बी, ठीक है, और दो स्केलर हैं के एम, तो उस कंडीशन में पहला डिस्ट्रीब्यूशन हम देखते हैं कि अगर हमारे पास है K A vector plus M A vector, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपका वेक्टर ए जो है ये दोनों के साथ डिस्ट्रीब्यूट है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर वेक्टर ए को तो आप कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पर लिख सकते हैं के प्लस एम। तो यहाँ से यहाँ पर भी जा सकते हैं ज़रूरत के अकॉर्डिंग, और यहाँ से यहाँ भी जा सकते हैं। समझ में आ गई बात कि अगर K A vector plus M A vector है तो K plus M vector A, ठीक। चलिए तो ये हो जाएगा के और एम का मल्टीप्लाई हो जाएगा और ए वेक्टर अपना इस तरीके से, ठीक है। अब कोई स्केलर है और यहाँ पर दो वेक्टर का सम दिया हुआ है, ठीक है, तो अगर डिस्ट्रीब्यूट हम करते हैं, क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूशन लॉ हम पढ़ रहे हैं, तो इस स्केलर का मल्टीप्लाई ए में भी होगा और बी में भी होगा, तो ये हो जाएगा K A vector plus K B vector. Clear, समझ में आ गई बात, ठीक है। तो ये तो होगा कुछ डिस्ट्रीब्यूशन लॉज। अब कुछ और चीज़ें हैं, हालांकि हम थोड़ा बहुत तो देख ही चुके हैं कि अगर लैम्डा और ए वेक्टर, ये क्या है अपना, किसी भी वेक्टर में स्केलर से मल्टीप्लाई, तो हमको ये चीज़ पता है कि, कि जो लैम्डा ए वेक्टर रहेगा वो हमेशा ए वेक्टर से क्या रहेगा, कोलिनियर रहेगा ही रहेगा, ठीक है। ये चीज़ तो हम पढ़ ही चुके हैं, ठीक है। तो इस फॉर्म में तो हमने पढ़ा है, लेकिन अगर कंपोनेंट फॉर्म आ जाता है, क्या आ जाता है, कंपोनेंट फॉर्म आ जाता है, तब हम कैसे देखेंगे कि दो वेक्टर कोलिनियर हैं या नहीं, तो वही हम देखेंगे। क्योंकि अभी तक आपने जो पढ़ा है वो सीधी सीधी अपनी वेक्टर्स थी, वेक्टर ए वेक्टर बी, यानी जो भी दिया था उस तरीके से पढ़ी थी। लेकिन अब यहाँ पर हमने अभी कंपोनेंट फॉर्म पढ़ लिया है, तो अगर दो वेक्टर कंपोनेंट फॉर्म में हैं तो वो कोलिनियर होंगे किस कंडीशन में, ये हम देखेंगे, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए, आप वीडियो को पॉज करके फिर समझते हैं अपन आराम से। सो, अभी तक हमने सिंपल सीधी सीधी जो हमारी वेक्टर्स होती थी उनके हिसाब से हमने सारी चीज़ें पढ़ी हैं। अब यहाँ पर कोलिनियर वाली चीज़ हम समझने वाले हैं। तो यहाँ पर अभी हमने देखा कि अगर कोई वेक्टर ए है, ठीक, अगर हम इसमें एक स्केलर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो वेक्टर ए और यानी वेक्टर ए मान लो इस तरीके से बन रही है, तो जो लैम्डा ए वेक्टर है वो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, छोटी हो सकती है, लेकिन होंगे ये दोनों कोलिनियर, ये हमने पढ़ा है। समझ में आ रही बात? बस शर्त ये होती है कि ये नॉन जीरो स्केलर होना चाहिए, that's it.
क्या होना चाहिए कि जो अपना लैम्डा रहता है यानी स्केलर रहता है ये नॉन जीरो स्केलर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? नॉन जीरो स्केलर, बस इतनी सी चीज है। बाकी ये जो दोनों होते हैं ये अपने कोलिनियर होते ही होते हैं, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो देखिए यहाँ तो अभी सेम अपनी बात हो रही थी, लेकिन इस लैम्डा ए को अपन एक दूसरा वेक्टर बी से भी तो शो कर सकते हैं। यानी कि अगर मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर हैं, vector A and vector B, तो ये दोनों उसी कंडीशन में कोलिनियर होंगे अगर वेक्टर बी जो रहेगा ये रहेगा लैम्डा वेक्टर ए। तो देखिए क्या हुआ, ये वेक्टर ए था और ये वेक्टर मिला हमको लैम्डा ए वेक्टर, और लैम्डा ए वेक्टर को अपन बी वेक्टर से शो कर सकते हैं कि नहीं। समझ में आ गई बात क्लियरली? बस तो अब यहाँ पर यही चीज हम कंपोनेंट फॉर्म में अप्लाई करने वाले हैं। बस जो लैम्डा है वो नॉन जीरो स्केलर होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास दो वेक्टर हैं ए और बी, वेक्टर ए क्या हो जाएगा अपना, वेक्टर बी क्या हो जाएगा अपना, ये दोनों उसी कंडीशन में कोलिनियर होंगे। किस कंडीशन में? If and only if vector B equal to lambda vector A. तो वेक्टर बी रखते हैं यहाँ पे हम, समझ में आ गई बात क्लियरली। और अभी हमने डिस्ट्रीब्यूशन लॉ पढ़ा था, इस स्केलर का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे। समझ में आ गई बात। Lambda A one I cap, lambda A two J cap, lambda A three K cap. Clear, समझ में आ गई बात, ठीक है। अब क्योंकि देखिए यहाँ पर हम पहले से इक्वल लेकर चले हैं, कहने का मतलब क्या है कि ये दोनों किसी किस कंडीशन में इक्वल रहेंगे, उसी कंडीशन में जब B one lambda A one के इक्वल होगा। तो यहाँ से हमने लिखा B one equal to lambda A one, B two lambda A two, B two equal to lambda A two, B three equal to lambda A three, B three equal to lambda A three. बस यहाँ से हम लैम्डा की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, तो ये ए वन इधर आ जाएगा, तो B one upon A one equal to lambda, B two upon A two equal to lambda और B three upon A three equal to lambda. कहने का मतलब क्या हुआ, lambda equal to B one upon A one equal to B two upon A two equal to B three upon A three. अगर ये कंडीशन आ जाती है किस किस फॉर्म में, अपने कंपोनेंट फॉर्म में अगर ये कंडीशन अपन ले आते हैं तो ये दोनों वेक्टर के जो कंपोनेंट फॉर्म है ये क्या रहेंगे आपके कोलिनियर। समझ में आ गई बात? अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो कंपोनेंट फॉर्म में अगर दो वेक्टर दिए हैं तो वो क्या होंगे, कोलिनियर। क्लियर, समझ में आ गई बात? ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और है कि ये तो ख़त्म हो गया। अब मान लीजिए हमारे पास ये वेक्टर है A one I cap, A two J cap, A three K cap, तो ये जो ए वन, ए टू और ए थ्री है ये क्या है अपने डायरेक्शन रेशियोज, जो कि अपन ने 10.1 के इंट्रोडक्शन में पढ़ा था। ठीक है, क्लियर। तो देखिए ये सारी बेसिक चीज़ें ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई हैं और इसको अगर आप नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब हम देखेंगे एग्जाम्पल और एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं। ठीक है, तो इसको नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमने लिया है एग्जाम्पल नंबर फोर और फाइव। तो सबसे पहले एग्जाम्पल नंबर फोर करते हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, find the values of X Y and Z so that the vector this and this are equal. तो सीधी सी बात है, ये दोनों वेक्टर किस कंडीशन में इक्वल होंगे, जब इनके जो कंपोनेंट्स हैं, करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स, वो इक्वल होंगे। अब करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स मतलब ये अपना क्या है ए वन, ये ए टू, ये ए थ्री। यहाँ पर टू जो है ये अपना क्या है बी वन, बी टू, और यहाँ पर के के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं मतलब वन है, मतलब वो रहेगा हमारा बी थ्री। तो अगर ये इक्वल रहेंगे उसी कंडीशन में हमारे ये वेक्टर जो है इक्वल रहेंगे और उसी कंडीशन में हम एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो सीधी सी बात है कि हमको एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करना है और ये जो वेक्टर्स हैं ये इक्वल हमको बोले गए हैं। तो यहाँ पर अपन, अपन लिखेंगे vector A and vector B are equal if and only if. तो कंडीशन हमको पता ही है। यहाँ पर आप देखें वेक्टर ए में अपने को दिया है X I plus two J plus Z K cap और वेक्टर बी दिया है अपने को two I cap plus Y J cap plus K cap. तो यहाँ से आप देखें ये ए वन है, ये बी वन है, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या आ गया टू। ये क्या है आपका ए टू, ये बी टू, यानी वाई इक्वल टू कितना आ गया टू। और यहाँ पर ये ए थ्री है और यहाँ बी थ्री, यहाँ मल्टीप्लाई में कुछ नहीं मतलब वन है, तो जेड कितना आ गया वन। लीजिए खत्म। तो पहला एग्जाम्पल तो हो गया खत्म, यानी एग्जाम्पल नंबर फोर कंप्लीट। अब दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, एग्जाम्पल नंबर फाइव। तो एग्जाम्पल नंबर फाइव में बोला क्या जा रहा है, ध्यान से समझें। वेक्टर ए दिया है, कंपोनेंट फॉर्म में दिया है, वेक्टर बी दिया है, ये भी कंपोनेंट फॉर्म में दिया है। हमसे बोला है कि is this equal to this. अब ये क्या है, ये है मैग्नीट्यूड। तो magnitude of A equal to magnitude of B, क्या ये ऐसा है, तो हम फाइंड कर लेते हैं। तो देखिए ए अपना ये है, इसका मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करेंगे, तो आई के मल्टीप्लाई में क्या है, यानी इसका स्केलर वन, तो वन का स्क्वायर, और जे के मल्टीप्लाई में क्या है, तो टू का स्क्वायर।
ठीक है, ऐसे ही फाइंड करते हैं हम मैग्नीट्यूड। ठीक है, तो ये हो जाएगा two two jar four plus one five. ठीक, क्लियर। अब बी का भी फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आई के मल्टीप्लाई में टू, तो यहाँ हो जाएगा टू स्क्वायर प्लस जे के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं मतलब वन है तो वन का स्क्वायर, तो two two jar four plus one five. तो बिल्कुल पहली चीज़ तो है कि हेंस ए का मैग्नीट्यूड इक्वल टू बी का मैग्नीट्यूड है। ठीक, अब एक और चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है कि are A and B equal, तो क्या ये दोनों वेक्टर इक्वल हैं? तो देखिए ये दोनों वेक्टर तभी इक्वल होंगे क्योंकि कंपोनेंट फॉर्म में दिया है, और दो वेक्टर तभी इक्वल होते हैं जब उनके करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स इक्वल हों। कहने का मतलब ये है कि अब जो इक्वल वाली चीज़ है ना, ये अपन यहाँ देख रहे हैं, वेक्टर ए इक्वल टू है अपना I plus I cap two J cap, और वेक्टर बी अपने को दिया है two I cap plus J cap. तो देखिए इनके करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट, तो यहाँ पर आई के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है मतलब वन है, और यहाँ पर आई के मल्टीप्लाई में टू है, तो वन और टू इक्वल है क्या? नहीं। ठीक है, ये है करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट ऑफ ए। ठीक है, नहीं लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ समझाने के लिए है। आप सिर्फ इतना लिख दीजिएगा कि ए और बी तभी इक्वल होंगे जब इनके करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट इक्वल होंगे, है ही नहीं, दिख ही रहा है। यहाँ पर क्या है, टू है और जे के मल्टीप्लाई में यहाँ वन है, तो क्या ये इक्वल है? नहीं है। ठीक है, तो यहाँ लिख देंगे। ठीक है, तो वैसे भी हमने प्रॉपर्टीज में भी देखा था, जब हमने दो वेक्टर को कंपोनेंट फॉर्म को ऐड करा था, मल्टीप्लाई करा था स्केलर से और सब्ट्रैक्ट करा था, तब हमने ये भी देखा था कि दो वेक्टर तभी इक्वल होंगे जब A one equal to B one, A two equal to B two और A three equal to B three होंगे। ओके, ठीक है, तो ये दो एग्जाम्पल हो गए अपने कंप्लीट, इनको नोट कर लीजिए। तो यहाँ पर क्या फाइंड करना है, यूनिट वेक्टर। तो जब हमने इसके पिछले वीडियो में देखा था multiplication of a vector by a scalar, तो उसके लास्ट में हमने देखा था कि उसका यूनिट वेक्टर हम कैसे फाइंड करेंगे। तो फॉर्मूला देखिए सबसे पहले तो, तो ये अपना फॉर्मूला है यूनिट वेक्टर फाइंड करने का, तो कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, चलिए करते हैं। तो ये तो अपना रहा वेक्टर और इसका मैग्नीट्यूड। तो सबसे पहले magnitude of vector A find करेंगे अपन। तो ये कैसे फाइंड करते हैं अपन, ये क्या है टू, यानी ये एक्स है अपना, तो X square plus Y square plus Z square, तो यहाँ क्या है टू स्क्वायर प्लस जे के मल्टीप्लाई में थ्री, थ्री स्क्वायर, के के मल्टीप्लाई में कुछ नहीं मतलब वन है, तो ये क्या हो जाएगा टू टू ज़ार फोर, थ्री थ्री ज़ार नाइन प्लस वन, यानी ये आ गया अपना रूट फोर्टीन आ गया। चलिए तो यहाँ वेक्टर ए लिखेंगे तो क्या है अपना two i cap three j cap k cap upon root fourteen. और चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं इसको two upon root fourteen i cap three upon root fourteen j cap plus one upon root fourteen k cap, खत्म। ठीक, तो ये हो गया आपका यूनिट वेक्टर इस वेक्टर का। और यूनिट वेक्टर को शो कैसे करते हैं अपन, ध्यान रखिएगा ए कैप से। सो, यहाँ पर नेक्स्ट एग्जांपल हमने लिया example number seven, find a vector in the direction of vector A that has magnitude seven units. तो देखिए अब यहाँ पर इसको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं है इस एग्जाम्पल में। हमको ये बोला जा रहा है कि हमको एक वेक्टर फाइंड करना है जिसका मैग्नीट्यूड हमको दिया हुआ है। अब कोई वेक्टर होगी, उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, अब यहाँ तो ऑलरेडी वेक्टर ए दिया है, हम लेट सपोज कर लेते हैं कि ये वेक्टर है बी, कोई वेक्टर बी हमको फाइंड करना है जिसका मैग्नीट्यूड दिया है लेकिन डायरेक्शन नहीं पता। आप सीधी सी बात है, हमको ये चीज पता है कि कोई भी वेक्टर ये है सेवन यूनिट, इसका मैग्नीट्यूड है, लेकिन डायरेक्शन नहीं पता कि डायरेक्शन इसकी क्या है। तो डायरेक्शन तो जरूरी है भाई किसी भी वेक्टर के लिए। तो इसके लिए यहाँ पर एक चीज बोली गई है, एक हिंट हमको दी गई है कि हमको जो भी वेक्टर फाइंड करना है उसका मैग्नीट्यूड तो सेवन है और जो डायरेक्शन है ना वो इस वेक्टर की डायरेक्शन में है। Find a vector in the direction of vector A, यानी कि जो वेक्टर हम फाइंड करने वाले हैं वेक्टर बी और जो वेक्टर हमको दिया है ए, इन दोनों की जो डायरेक्शन है वो सेम है। तो अब आप बोलेंगे कि एक किसी वेक्टर से हम दूसरी वेक्टर की डायरेक्शन कैसे फाइंड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए यूनिट वेक्टर आपने पढ़ा है कि टाइप्स ऑफ वेक्टर में हमने पढ़ा था कि यूनिट वेक्टर क्या होता है कि जिसका मैग्नीट्यूड वन हो, जिसका मैग्नीट्यूड वन हो। अब मान लीजिए हमारे पास वन यूनिट का कोई वेक्टर है, ठीक है, तो उसका मैग्नीट्यूड हो गया वन और डायरेक्शन हमको पता है। तो अगर जो यूनिट वेक्टर है उसका मल्टीप्लाई हम किसी भी मैग्नीट्यूड में कर दें तो उस मैग्नीट्यूड का हमको क्या मिल जाएगा, वेक्टर मिल जाएगा। बस यहाँ पर हम यही करेंगे, क्योंकि देखिए वन का मल्टीप्लाई अगर आप सेवन में कर देंगे तो सेवन वन जार सेवन ही रहेगा ना, सेवन वन जार सेवन ही आएगा, यानी मैग्नीट्यूड तो सेवन ही रहेगा। तो इस वेक्टर का हम यूनिट वेक्टर फाइंड कर लेंगे तो एटलीस्ट हमको डायरेक्शन मिल जाएगी। तो इसीलिए सबसे पहले हम इस वेक्टर का क्या फाइंड करेंगे, यूनिट वेक्टर फाइंड करेंगे। यूनिट वेक्टर से हमको वेक्टर की डायरेक्शन तो मिली रहेगी और उसका जो मैग्नीट्यूड रहेगा वो वन रहेगा। क्लियर, समझ में आ गई बात? तो यहाँ पर हमने ये देखा कि यहाँ पर हम जो यूनिट वेक्टर फाइंड कर रहे हैं इसका ये क्यों फाइंड कर रहे हैं, क्योंकि इससे हमको डायरेक्शन मिल जाएगी। यूनिट वेक्टर रहेगा तो इसका जो मैग्नीट्यूड रहेगा वो वन रहेगा, that's it. चलिए, तो हमारे पास एक वेक्टर दिया हुआ है वेक्टर ए, वेक्टर ए दिया हुआ है I cap minus two J cap. अगर इसका हम यूनिट वेक्टर फाइंड करते हैं तो यूनिट वेक्टर फाइंड करने के लिए हमको चाहिए vector A upon magnitude of vector A, ठीक है। तो यहीं पर हम मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए भी फाइंड कर ही लेते हैं। तो मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पर आई का कंपोनेंट क्या है वन, तो वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर टू टू ज़ार कितना हो जाएगा फोर, और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपना रूट फाइव, ठीक। तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे तो वेक्टर ए क्या है I cap minus two J cap upon root five, तो ये आ गया अपना यूनिट वेक्टर, ठीक है। चाहे तो इसको और अलग अलग करके भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया I cap upon root five minus two J cap upon root five, ठीक है। तो ये क्या आ गया अपना इस वेक्टर का यूनिट वेक्टर, और इस यूनिट वेक्टर का अगर आप मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं तो मैग्नीट्यूड आपको मिलेगा वन, और इसकी डायरेक्शन तो जो इसकी डायरेक्शन है वही इसकी डायरेक्शन रहेगी, ठीक है। अब इसके बाद अगर इस यूनिट वेक्टर में हम जो वेक्टर हमको फाइंड करनी है उसके मैग्नीट्यूड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो मैग्नीट्यूड के साथ हमको इस वेक्टर की डायरेक्शन मिल जाएगी, जिससे ये बन जाएगा एक वेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, तो यहाँ पर हमको वेक्टर फाइंड करना है जिसकी डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन में है और मैग्नीट्यूड सेवन यूनिट्स है, सेवन मैग्नीट्यूड है, ठीक है। और यूनिट वेक्टर हमने लिया है ए का, इसी से डायरेक्शन हमको मिलेगी। तो चलिए फाइंड कर देते हैं। तो seven into unit vector of A हमने फाइंड किया है, यहाँ लिख देंगे तो I cap upon root five minus two J cap upon root five, तो ये हो जाएगा अपना seven I cap upon root five minus seven, seven two ज़ार हो जाएगा फोर्टीन, तो fourteen J cap upon root five. तो लीजिए, तो ये आ गया हमारा दूसरा वेक्टर, चाहे तो इसको नाम दे सकते हैं आप वेक्टर we. समझ में आ गई बात, क्लियर, ठीक है। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन कंप्लीट। तो next example, example number eight, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है। हमको यूनिट वेक्टर फाइंड करना है, तो यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला आपको पता है, करना है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा और एक चीज और एक्स्ट्रा दे दी गई है। हमको ये बोला जा रहा है कि हमको जो वेक्टर फाइंड करना है वो किसका फाइंड करना है, sum of vector this and this, यानी इन दोनों के सम से जो हमको वेक्टर मिलेगा रिजल्टेंट वेक्टर, उसका यूनिट वेक्टर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे Sum of vectors A and vector B क्या हो जाएगा यहाँ पर, vector A plus vector B, ठीक है। और हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि अगर कंपोनेंट फॉर्म में दो वेक्टर दिए जाते हैं तो उनको हम किस तरीके से ऐड करते हैं। चलिए कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा vector A two i cap two j cap minus five k cap, और यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे हम two i cap plus j cap plus three k cap, ठीक है। तो अब सीधी सी बात है, आई में आई ऐड होगा, जे में जे और के में के। तो ये हमने लिखा, डायरेक्ट ऐड कर देते हैं। देखो टू आई टू आई ये हो गया four i cap, two j cap और जे कैप ये हो जाएगा three j cap, minus five k और थ्री के हो जाएगा माइनस का टू के कैप, ठीक है। तो ये हो गया अपना vector A plus vector B. और चाहें तो इन दोनों के सम को हम किसी दूसरे से, दूसरे वेक्टर सी से शो कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लिखेंगे, तो देखो दोनों वेक्टर के सम को हम वेक्टर सी से शो कर रहे हैं यहाँ पर। तो unit vector of vector C equal to vector A plus B is, तो इसको हम शो करेंगे सी कैप से, तो ये हो जाएगा vector C upon vector C का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो सबसे पहले वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं। तो ये हम वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड फाइंड कर रहे हैं। वेक्टर सी हमारी आई है ये, तो किस तरीके से फाइंड करते हैं, four four jar sixteen plus three three jar nine plus minus two का स्क्वायर, तो minus minus plus two two jar four, तो ये कितना हो गया अपना, ये हो जाएगा sixteen plus four twenty, twenty plus nine ये हो गया ट्वेंटी नाइन। तो अब हम फाइंड कर लेते हैं, तो unit vector of vector C is C cap equal to, vector C हमारा आया है ये, तो ये हो जाएगा four i cap plus three j cap minus two k cap upon ये वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड, तो ये आया है रूट ट्वेंटी नाइन। तो इसको लिखेंगे हम four upon root twenty nine i cap plus three j cap upon root twenty nine और minus two k cap upon root twenty nine. Clear, समझ में आ गई बात। तो इसको अगर आप नोट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब हम देखेंगे next example. So next example, यहाँ पर हमको यही बोला जा रहा है कि हमको डायरेक्शन रेशियोज बताने हैं इस वेक्टर के और डायरेक्शन कोसाइंस बताने हैं। तो देखिए हमने जब कंपोनेंट फॉर्म पढ़ा किसका, वेक्टर का, तो हमारे पास अगर वेक्टर ए है तो हमने कुछ इस तरीके से पढ़ा था कि मान लीजिए कोई वेक्टर ए है, ये है A I cap plus B j cap plus C k cap. तो यहाँ पर ये जो ए बी और ये जो सी रहेंगे इनको हम कहेंगे हमारे डायरेक्शन रेशियोज।
ठीक है। और डायरेक्शन कोसाइंस कैसे फाइंड करेंगे वो अभी हम देखेंगे, क्योंकि उनको कैलकुलेट करना पड़ेगा हमको, ठीक है। तो डायरेक्शन रेशियोज होते हैं जनरली इस, इस फॉर्म में भी होते हैं ना, X I cap plus Y J cap plus, uh, Z K cap. तो ये जो एक्स वाई जेड होते हैं ये क्या होते हैं हमारे स्केलर कंपोनेंट, क्या होते हैं हमारे स्केलर कंपोनेंट होते हैं ना, और यही जो होते हैं यही हमारे क्या हो जाते हैं डायरेक्शन रेशियोज, अगर हमको बोला जाता है फाइंड करने के लिए तो, राइट, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं। तो डायरेक्शन रेशियोज में ऐसी तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, सीधा सीधा देख के अपने को लिख देना है बस। तो देखिए अपने को जो वेक्टर दिया हुआ है वो दिया हुआ है vector A equal to I cap plus J cap minus two K cap, right. अब यहाँ पर अभी हमने देखा कि डायरेक्शन रेशियोज को हम किस तरीके से शो कर सकते हैं, तो यहाँ पर आई के मल्टीप्लाई में है वन, ठीक है, जे के मल्टीप्लाई में है वन और के के मल्टीप्लाई में है माइनस टू। तो यहाँ पर जो डायरेक्शन रेशियोज हो जाएंगे और डायरेक्शन रेशियोज को हम ए बी और सी से शो करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे direction ratios A equal to one, B equal to one and C equal to minus two, ठीक है, डायरेक्शन रेशियोज आ गए। अब डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड करेंगे, तो डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड करने के लिए देखो एक तरीका तो ये है कि आप सीधा सीधा क्या कर दो, ए अपॉन जो आपका वेक्टर है उसका आप फाइंड कर दो, अ, मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका एल, एम किससे आएगा, आप यहाँ पर ए, यहाँ पर बी और एन के लिए आ जाएगा सी अपॉन जो भी वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड। एक सीधा तरीका ये है, और दूसरा तरीका ये है कि आप क्या फाइंड कर लो, यूनिट वेक्टर फाइंड कर लो वेक्टर का, ठीक है, और सीधा सीधा आपको मिल जाएगा। तो दो तरीके हैं। तो एक तो ये तरीका हो गया, सीधा सीधा फॉर्मूला लगा के आप कर सकते हैं। देखो आपका यहाँ पर जो डायरेक्शन रेशियो आया है वो है ए, दूसरा है बी और ये तीसरा है सी। एक तो तरीका ये हो गया, चाहे तो इस फॉर्मूले को भी आप नोट कर सकते हैं कि ये क्या है आपके डायरेक्शन कोसाइन से तो है ना, ठीक है ना भाई, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है कि डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड करने के लिए हम इस वेक्टर का यूनिट वेक्टर फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे नाउ, तो यूनिट वेक्टर फाइंड कर रहे हैं तो इसके लिए क्या होता है फॉर्मूला, जो भी वेक्टर है वो और उसका मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे तो यहीं कहीं कर लेते हैं। सबसे पहले वेक्टर लिखते हैं अपन, तो अपन ने लिखा I cap plus J cap minus two K cap, अपन ने क्या लिखा, वेक्टर लिखा, और यहाँ पर वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड कर लेंगे तो ये हो जाएगा वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पर ही वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर। समझ में आ गई बात? इसके मल्टीप्लाई में वन, वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर और माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे तो I cap plus J cap minus two K cap upon two two ज़ार four plus one five, five plus one six, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका A cap equal to I upon root six और चाहे तो इस तरीके से लिख लीजिए आप इसको, one upon root six i cap plus one upon root six j cap minus two upon root six k cap. ये यूनिट वेक्टर आ गया और ये जो है आपका ये हो गया एल, ये हो गया एम, ये हो गया एन। समझ में आ गई बात? तो आपके पास दोनों तरीके हैं। आप क्या करिए, यहाँ से देखिए आपका जो डायरेक्शन कोसाइंस है वो आ गए, तो मैं डायरेक्शन और कोसाइंस थोड़ा शॉर्टकट में लिख रही हूँ। तो यहाँ पर आपके डायरेक्शन कोसाइंस एल आ गया आपका one upon root six, M आ गया आपका वन अपॉन रूट सिक्स और एन आ गया आपका minus two upon root six. एक तो तरीका ये है, और चाहे तो फॉर्मूले से भी कर सकते हैं कि एल इक्वल टू आपका डायरेक्शन रेशियो पहला वाला और अपॉन जो भी वेक्टर है। अब यहाँ पर वेक्टर ए दिया हुआ था, जनरली हम वेक्टर आर लेकर चलते हैं, यानी फॉर्मूले के फॉर्म में अगर देखा जाए तो कि अगर कोई भी वेक्टर है, अब जनरली हम क्या पढ़ रहे हैं अभी यहाँ पर जो भी वेक्टर का हम जो भी वेक्टर है हमारे पास वो हम पोजीशन वेक्टर लेकर ही चल रहे हैं, तो पोजीशन वेक्टर को जनरली हम आर से शो कर रहे हैं, यानी आर वेक्टर, ठीक है। तो उसका मैग्नीट्यूड, एम की वैल्यू, हमारा दूसरा वाला डायरेक्शन रेशियो अपॉन वेक्टर का मैग्नीट्यूड और एन इक्वल टू तीसरा वाला डायरेक्शन रेशियो अपॉन वेक्टर का मैग्नीट्यूड। तो वही किया हमने, वेक्टर का हमने मैग्नीट्यूड फाइंड किया, रूट सिक्स आया, तो A upon root six, B upon root six और सी अपॉन रूट सिक्स। तो दोनों तरीके हैं, आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। ओके क्लियर। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर नाइन कंप्लीट। नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। आज की क्लास में मेन चीज़ हमने ये समझी कि किसी भी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म क्या होता है। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले तो उसका पूरा कॉन्सेप्ट समझा, ठीक है। उसी के अंदर कई सारी चीज़ें थी कि अगर कंपोनेंट फॉर्म में वेक्टर दिए जाते हैं तो उनको ऐड कैसे करेंगे, सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, इसके बाद दो वेक्टर इक्वल किस कंडीशन में हो सकते हैं, और भी कई सारी चीज़ें हमने यहाँ पर समझी, साथ में एग्जाम्पल भी किए। तो आई होप कि आज की क्लास में हमने जो सारी चीज़ें समझी हैं, जो एग्जाम्पल किए हैं, ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.